हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का AVS Online study में स्वागत है। हम लोग इस टॉपिक में यानी कार्बोक्सिलिक एसिड के नोमेनक्लेचर की बात आज करेंगे। इसका कार्बोक्सिलिक एसिड का जैसे प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी, जो तीनों तरह के कार्बोक्सिलिक एसिड के जो amide होते हैं उनका जो है कैसे हम लोग नोमेनक्लेचर लिखते हैं। जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड में सी ओ ओ एच लगा रहता है, यदि सी ओ ओ एच का ओ एच हटा करके इसके जगह पर एन एच टू लगा दें तो ये सी ओ एन एच टू बन जाएगा, जिसको हम लोग amide कहते हैं। ये तो कार्बोक्सिलिक एसिड्स है, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड के ही जो है amide डेरिवेटिव्स होते हैं, इसी कारण इसका नाम पड़ गया कार्बोक्सिलिक एसिड amide. इसका नाम पड़ गया कार्बोक्सिलिक एसिड amide. माने ये प्राइमरी है। यदि इसका एक एच हटा करके इसके जगह पर एक आर लगा दें तो निश्चित रूप से एक चेहरा इस तरह से बनेगा सी ओ एन एच आर। इसको हम लोग माने ये फंक्शनल ग्रुप होता है सेकेंडरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide. फिर उसी तरह से एक एच को हटाना, एक आर को लगाना, तो एक चेहरा बनेगा सी ओ एन आर आर। माने C O N is the functional group of tertiary carboxylic acid amide. ये टर्शियरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide है। तो जो प्राइमरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide होते हैं, प्राइमरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide होते हैं, इनका जो रूल्स होता है एल्केनामाइड के अनुसार नाम लिखते हैं, एल्केनामाइड। जो सेकेंडरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide होते हैं इनका जो नोमेनक्लेचर होता है एन एल्किल, एन एल्किल एल्केनामाइड। जो टर्शियरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide होते हैं इनका नोमेनक्लेचर का रूल होता है N N di alkyl, N N di alkyl alkanamide. अब हम लोग प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी तीनों तरह के amide का नोमेनक्लेचर की बात करेंगे, मतलब इनका नोमेनक्लेचर जो है किस प्रकार किया जाता है।
जैसे एक क्वेश्चन है C S three C O N H two, C S three C O N H C S three, C S three C H two C O N H C S three, C S three C H two C H two C O N H C H two C S three, C S three C O N H या सी ओ एन कर देते हैं, टर्शियरी वाला ले लें, C S three C S three C S three, C S three C H two C O N C S three C H two C S three, C S three C H two C H two C O N C H two C S three C H two C H two C S three. ये सभी डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस हैं। अब जरा इसकी बात करें हम लोग। अब यहाँ देख रहे हैं कि कार्बन दो हैं, तो दो कार्बन के अनुसार इसका नाम हो जाएगा इथेनामाइड। अब ये सेकेंडरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide है, तो यन के साथ हम इधर से एल्किल ग्रुप निकालते हैं हमेशा, तो इसका नाम हो जाएगा एन मिथाइल, और यहां से नंबरिंग करेंगे तो नाम हो जाएगा इथेनामाइड। जब इसकी बात करेंगे तो यन मिथाइल एक दो तीन प्रोपेनामाइड, यन मिथाइल प्रोपेनामाइड। जरा इसकी बात कर लें, यन पर इथाइल है, आ इधर के अनुसार इसका नाम हो जाएगा ब्यूटेनामाइड। जब हम इसकी बात करें, अब ये टर्शियरी है, तो टर्शियरी है तो यन से दोनों सेम एल्किल ग्रुप जुड़े हैं, नाम हो जाएगा N N dimethyl, N N dimethyl एक दो इथेनामाइड। इसकी बात करें तो यन पर मेथिल है, यन पर एथिल है, इसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में बना लेंगे, नाम हो जाएगा N ethyl N methyl, carbon तीन है, प्रोपेनामाइड।
इसके नाम की बात करें, यहाँ पर प्रोपिल है, यहाँ पर एथिल है, यन एथिल यन प्रोपिल, एक दो तीन चार ब्यूटेनामाइड। तो इस तरह से हम लोग प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी कार्बोक्सिलिक एसिड amide के nomenclature की बात करते हैं।